Poco F4 device के लिए एक लेटेस्ट अपडेट आ चुका है, जो कि हमारा project elixir है Android 13 के अपडेट के साथ, और ये अपडेट आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाला है। आप लोगों के काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि भाई आप इस डिवाइस के लिए रोम का रिव्यू लेकर नहीं आ रहे, भूल गए क्या? ऐसी बात नहीं है भाई, अपडेट थोड़े कम आ रहे थे इसलिए इसका जो अपडेट का वीडियो कम आ रहा था। लेकिन हाँ, अभी अपडेट आया है, इसके बाद एक और आया है, वो भी आपको मिलेगा। और रियली में ये रोम मुझे पसंद आया और आपको भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाला है। और पसंद क्यों आएगा वो इस वीडियो को वॉच करने के बाद पता चलेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर देना, और इस तरह का वीडियो चाहिए तो भाई लाइक करके शेयर जरूर करना अपने दोस्तों के साथ। अबाउट फोन में आपको दिखाई देता है Poco F4 Android version 13, यहाँ पे बिल नंबर वगैरह है, डिवाइस स्टेटस वगैरह और बाकी तरह इन्फॉर्मेशन। यहाँ पे टाइप करते हैं इसका पूरा डिटेल आपको दिखाई देगा, जो वॉलपेपर यूज करोगे उसका प्रीव्यू देखने को मिलेगा। Android वर्जन 13 अक्टूबर का सिक्योरिटी पैच, यहाँ पे इसका वर्जन जो कि 3.2 है, यहाँ पे इसका हेल फायर का कर्नल यूज किया गया है। यहाँ पे आपको लिनक्स इन्फोर्सिंग दिखाई देता है, डिवाइस का कोड नेम वगैरह है, और build डेट यहाँ पे आपको 15 का दिखाई दे रहा है, बट ये अभी एक दो दिन पहले ही जो भाई यहाँ पे पब्लिश किया गया है, इसलिए थोड़ा लेट आपको दिखाई दे रहा है, बट ये अभी बिल्कुल ही लेटेस्ट अपडेटेड है। और ये जो भाई नाम सुन के मुझे किसी वेब सीरीज के कुछ सीन का याद आ गया, अब याद नहीं है कौन सा है क्या है, लेकिन हाँ याद आया जरूर। उसके बाद यहाँ पे आपको मिलता है सिस्टम, जहाँ पे Android 13 के सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं। तो जो फीचर्स हैं Android 13 के वो मैं बार बार यहाँ पे रिपीट नहीं करूँगा, लेकिन हाँ कुछ कुछ चीज़ें जरूर आपको दिखा दूंगा, तो वो सब कुछ मिलेगा, कंफ्यूज मत होना। जैसे से रिलेटेड वही सारे कॉमन आपको फीचर्स मिल जाते हैं जो कि अक्सर आपने देखे हैं, तो इसमें कुछ खास नया स्पेशल नहीं है। इसके बाद यहाँ पे सिक्योरिटी के अंदर फिंगरप्रिंट मिलता है, बट फेस अनलॉक अभी तक आया नहीं है। देखते हैं कि सबसे पहले कौन फेस अनलॉक हमें प्रोवाइड करता है। यहाँ पे आपका डिवाइस इनक्रिप्टेड मिल जाएगा। सेटिंग पे टैप करने के बाद स्क्रैम्बल लेआउट आपको मिल जाता है जो कि सही है। उसके बाद यहाँ पे साउंड के प्रोफाइल में आपको मी का साउंड इफेक्ट मिल जाता है, यानी म्यूजिक लिसन करने में आपको थोड़ा सा बेनिफिट यहाँ पे मिलने वाला है। डॉल्बी वगैरह तो यहाँ पे नहीं दिया गया, लेकिन हाँ एक चीज़ आपको दिखाई दे रहा होगा जो कि खटक रहा होगा आपकी आंखों में कि ये क्या है, तो ये है एन एक्स कैमरा, यानी MIUI का कैमरा आपको मिल जाता है कस्टम रोम के Android 13 के ऊपर। और ये भाई काफ़ी लाजवाब और बेहतरीन मुझे लगा, क्योंकि ये जब रहता है ना किसी रोम में तो उसे यूज करने का मज़ा ही अलग रहता है। कैमरा से रिलेटेड कोई भी कमी फील नहीं होती, क्योंकि यहाँ पे सारे फीचर्स आपको करीब करीब मिल जाते हैं। साथ साथ यहाँ पे कैमरे का जो आउटपुट है, सारे आउटपुट मुझे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सही लगे हैं, लेकिन जैसा कैमरा है ना उस हिसाब से आपको रिजल्ट भी मिल जाता है। तो ऐसा नहीं कि आपको नेक्स्ट लेवल की चीज़ें मिलेगी, इसका कैमरा ऑलरेडी डाउन साइड में रहता है, तो उसके हिसाब से आपको जो रिजल्ट अच्छा मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे वही कॉमन से आपको ऑप्शंस वगैरह है जो मिल जाते हैं। नोटिफिकेशन बिल्कुल ही सिंपल है। बैटरी जितना मैंने यूज़ किया मुझे काफ़ी सही लगा। और यहाँ पे प्रोफाइल भी आपको मिलता है जहाँ से आप परफॉर्मेंस है जो बूस्ट कर सकते हो, और कितना ये बूस्ट करता है वो मैं आगे आपको है जो दिखा दूंगा। वॉलपेपर में आपको कुछ इस तरीके से ऑप्शन मिल जाते हैं जहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हो, और पिक्सल के सारे वॉलपेपर आपको मिल जाते हैं। कलर के भी ऑप्शन आपको जो यहाँ पे मिलते हैं, तो इसमें कोई भी कमी दिखाई नहीं देती। यह है इसका खुद का कस्टमाइजेशन, जहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको लिखा हुआ मिल जाता है। ऊपर के दो ऑप्शन आपको यहाँ पे डोनेट का और इसके बारे में इन्फॉर्मेशन मिलेगा। बाकी नीचे की ओर आपको मिसलेनियस मिल जाता है, जहाँ पे एडवांस बूट मेनू वगैरह, higher F P S in game यानी 90 एफ पी एस आपका अनलॉक हो जाएगा।
और यहाँ पे इसका गेम स्पेस मिल जाता है, यानी यहाँ पे जो गेम मोड है वो, और वो किस तरीके से काम करता है चलिए देख लेते हैं। तो कुछ इस तरीके से टैप करेंगे तो ये हमारा गेम स्पेस का आपको लुक दिखाई देता है, जहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं है, लेकिन हाँ जो कुछ भी है सब कुछ आपको नज़र आ रहा है। बाकी हम आते हैं बैक की ओर, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है बैक आने पे जो कि जेस्चर्स वगैरह है, जहाँ पे आपको ट्रू एंड फॉल्स के रूप में दिखाई देता है, नॉट ऑन एंड ऑफ. जैसे ये स्क्रीनशॉट चाहिए आप इसे ऑन कर दो ट्रू हो जाएगा, ओपन कैमरा चाहिए ऑन कर दो ट्रू हो जाएगा, अदरवाइज आप ऑफ करोगे तो ये फॉल्स हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे ये चीज़ें हैं जो देखने को मिल जाती है, जो कि हल्का सा चेंज किया गया है। क्विक सेटिंग के अंदर डिसेबल सेंसिटिव क्यूएस टाइल्स आपको मिल जाता है। यहाँ पे क्यूएस के कस्टमाइजेशन आपको मिल जाते हैं, जहाँ पे डिफ़ॉल्ट वाला कुछ इस तरीके से आपको दिखाई दे रहा है। इसे आप चाहो तो चेंज कर सकते हो क्लासिक। अब कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा क्लासिक वाला। अनदर फिर से चेंज करते हैं तो आपको मिल जाता है यहाँ पे आउटलाइन वाला, तो ये कुछ इस तरीके से आपका हो जाएगा। फिर से यहाँ पे आते हैं तो ये कुछ इस तरीके से आपको जो देखने को मिलेगा। और यहाँ का भी लेआउट आप देख रहे हो कि बदल जाता है। ब्राइटनेस स्लाइडर भी आप चाहो तो यहाँ पे थोड़ा सा चेंज कर सकते हो, आप कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पे ब्राइटनेस स्लाइडर का एक्सपेंड करने के बाद कहाँ पे शो होगा, पोजीशन वगैरह आपको मिल जाएगा। ऑटो ब्राइटनेस और बैकग्राउंड वगैरह भी आप डीम कर सकते हो। यही आपको कस्टमाइजेशन मिलता है। स्टेटस बार के अंदर आपको double tap to sleep, icon manager वगैरह आपको मिल जाएगा। ट्रैफिक इंडक्टर है, क्लॉक है और बैटरी परसेंटेज वगैरह है। तो यहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं है। यहाँ पे आपको मिलता है थीम, जहाँ पे ऑनलाइन आपको देखने को मिलता है थीम्स के फॉन्ट्स वगैरह, यहाँ पे आइकन का स्टाइल्स, यहाँ पे सिग्नल आइकन वगैरह और वाईफाई के वाई लुक में बदलाव ला सकते हो। तो यही सारे कस्टमाइजेशन आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं, जो कि ज़्यादा तो नहीं है लेकिन हाँ कुछ कम भी नहीं है। काफ़ी अच्छा खासा लुक मिलता है, स्मूथनेस काफ़ी लाजवाब है, पिक्सल वाला फील बिल्कुल ही ये पूरा दे देता है आपको। साथ ही साथ यहाँ पे आपको देखने को मिलता है डिस्प्ले, जहाँ पे ऑटो ब्राइटनेस आपको वर्किंग मिल जाता है, Android 13 का आपको फीचर्स मिल जाता है। यहाँ पे भी आपको देखने को मिल जाता है Android 13 वाला फीचर्स किधर गया भाई हमारा टेक्स्ट वाला, ये रहा, ठीक है। बाकी यहाँ पे जूम का ऑप्शन आपको मिल जाता है। बाकी यहाँ पे आप भाई 120 या फिर 60 कर सकते हो। स्क्रीन सेवर वगैरह आपको मिल जाएगा और बाकी अदर ऑप्शंस भी आपको मिलते हैं जो कि हमारे वर्किंग रहते हैं। अब आते हैं होम पे, एक मोस्ट डिमांडिंग, जो कि अक्सर लोग कहते हैं कि भाई कस्टमर यूज करने का फ़ायदा ही क्या हुआ जब हमें कॉल रिकॉर्डिंग में भी सेम प्रॉब्लम देखने को मिलता है, जो कि आजकल सभी में गूगल का डायलर मिलता है। तो जी हाँ, यहाँ पे आपके डेवलपर्स ने बात सुन ली है और यहाँ पे आपको गूगल जैसा डायलर तो देती है, बट यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग आपको मिलता है विदाउट अनाउंसमेंट वाला, जो कि एक टाइम पहले हमें एंड्रॉयड 10, 11 और 7 पे देखने को मिलता था। तो वो सारे आपको यहाँ पे फीचर्स मिल जाते हैं। फिर हटना भागना यहाँ से, तो ये चीज़ आपको यहाँ पे दिखाई देगी। तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज होने वाला है, जिनको भाई कॉलिंग से रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा इशूज रहते हैं कि भाई कॉल रिकॉर्डिंग चाहिए ही और भाई बाकी सारे फीचर्स भी चाहिए, तो यहाँ पे सारी चीज़ आपको जो देखने को मिलता है और ये मुझे पसंद आया। बाकी ए एन एक्स का कैमरा मिल जाता है, साउंड इफेक्ट्स भी काफ़ी अच्छा खासा आपको मिल जाता है, गूगल वाली सारी फीलिंग यहाँ पे आपको आ जाती है। अब बात करते हैं परफॉर्मेंस के ऊपर, क्योंकि ये एक ऐसा पार्ट है जिसकी वजह से आप किसी भी रोम को सिलेक्ट कर सकते हो या फिर इग्नोर कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको ये देखने को मिलता है गीकबेंच का रिजल्ट, जो कि ऐसा फील करवा रहा है कि भाई मैंने किसी अच्छे खासे MIUI के रोम पे है जो टेस्ट किया है और स्कोर आपको दिखाया है, जो कि काफ़ी बेहतरीन है इस कस्टम रोम का।
अनदर यहाँ पे ये है अन टू टू, जो कि ये भी काफ़ी लाजवाब है, क्योंकि MIUI पे भी ये कभी कभी डाउन साइड में रहता है, इतना अच्छा नहीं रहता जितना कि यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अनदर यहाँ पे हंड्रेड पे डालने के बाद मैंने चेक किया और स्क्रीनशॉट लिया और भाई वो सेव ही नहीं हुआ, कुछ इस तरीके से एरर आ गया। तो मैंने दोबारा परफॉर्मेंस मोड इनेबल करके जब चेक किया तो यहाँ पे भाई रिजल्ट इसने भी है जो भाई दिल जीत लिया, यानी रियली में काफ़ी अच्छा आ रहा है और फील ही नहीं हो रहा है कि मैं किसी कस्टम रोम पे चेक कर रहा हूँ, यानी काफ़ी लाजवाब सारे रिजल्ट देखने को मिल रहे हैं। इसके बाद यहाँ पे ये है चार्जिंग स्पीड, जो कि 25 में 62 चला जाता है, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है। डिवाइस आपका सर्टिफाइड रहने वाला है, जो कि आगे दिखा दूंगा मैं, और एल वन का सपोर्ट आपको मिल जाएगा। पिक्सल टाइप स्टोरेज मिलता है, यानी अनलिमिटेड फोटो स्टोरेज है, जितना चाहो उतना अपलोड कर लो। डिवाइस सर्टिफाइड जैसा कि कहा, तो बैंकिंग ऐप आप यहाँ पे यूज कर पाओगे, कोई भी दिक्कत नहीं आएगा क्योंकि सेफ्टी नेट यहाँ पे पास रहता है। बाय डिफॉल्ट आपको 60 एफ पी एस तो मिलता है। सेटिंग मैंने आपको दिखाया हायर एफ पी एस का, उसे आप ऑन करोगे तो ये 90 पे स्विच कर जाएगा और आप यहाँ पे गेमिंग भी काफ़ी अच्छा खासा कर पाओगे क्योंकि जो रिजल्ट है वो लाजवाब है। और स्टैंड बाई बैटरी ड्रॉप जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिलता है 79 और मॉर्निंग में आ जाता है 76, तो यहाँ पे 3% का बैटरी ड्रॉप हुआ है स्टैंड बाई में, जो कि एक नॉर्मल मैं कहूँगा, कोई खास ज़्यादा नहीं है, क्योंकि अभी जितने भी मैंने रिसेंटली रोम चेक किए ना, सभी में काफ़ी ज़्यादा बैटरी ड्रॉप देखने को मिलता है, जबकि यहाँ पे ऐसा नहीं है। और कैमरा आउटपुट भी मैं कहूँगा कि ठीक है इसके हिसाब से। तो ये जो पूरा रोम निकल के आता है ना हमारे डिवाइस के लिए, ये काफ़ी बेहतरीन है, लाजवाब है और मेरे तरफ से तो भाई रिकमेंडेड होने वाला है आप सभी को। अगर आपको एक लो कस्टमाइजेशन, हायर परफॉर्मेंस और पिक्सल वाली फीलिंग चाहिए तो ये आपके लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है। आपकी ना ही कैमरे की कमी खलने वाली है, ना ही साउंड की कमी खलने वाली है और ना ही स्टॉक वाली फीलिंग कमी खलने वाली है और ना ही कॉल रिकॉर्डिंग से, यानी हर ज़रूरत की चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाती है। और भाई मेरे तरफ से ये ओके ओके है और आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा। और कुछ लोग ये भी कंप्लेन करते हैं कि भाई आप जब भी वीडियो लेके आते हो सभी रोम में कहते हो कि ये परफेक्ट है, ये बेस्ट है। ऐसा नहीं होता। जब जिस रोम के अंदर कोई बग रहता है मैं आपको बता देता हूँ और लास्ट में मैं अपना भाई रिकमेंडेशन भी आपको बताता हूँ कि ये लेने लायक है या नहीं लेने लायक है, इसमें क्या कमियाँ हैं और ये कमियाँ आप फेस कर सकते हो तो डालो, नहीं कर सकते तो इग्नोर करो, ये सब कुछ मैं बताता हूँ। तो ऐसा नहीं है कि हर रोम परफेक्ट होता है, लेकिन हाँ मैं कोशिश करता हूँ कि वैसे ही रोम पिक करूँ और वैसे ही रोम का रिव्यू लेके आऊँ जो कि आपकी यूज करने लायक हो। अदरवाइज मैं कई सारे वीडियो में ये भी कहता हूँ कि भाई ये रोम यूज करने लायक नहीं है, इसके नेक्स्ट अपडेट का वेट कर लेना। तो यहाँ पे भाई ये अपडेट करने लायक है, वेट करने लायक तो बिल्कुल ही नहीं है। और installation गाइड आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, जिसे चेकआउट करके आप इसे अपने फ़ोन के अंदर है जो डाल सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।